यह है वो न्यूज जो एनाय ने अपने ट्विटर हैंडल से दी थी निकलेगी निकलेगी स्टेट रास्ता लो कि दे ट्रीब्यून में छपी हुई सेम न्यूज है आप इस सामने वाली पिक्चर में देख सकते हो लेप सेट से चार नंबर पर टोफी पहिना हुआ मैं हूँ तुर्टुक से निकलते समय बारिश शुरू हो गए थी थोड़ी दिर के बाद बारिश काफी बढ़ गई और रास्ते में लैंड्स्लेड होने लगी लैंड्स्लेड में होता यह कि पहाड़ी पे बारिश गिरती है उसके वजह से है पत्थर पहाड़ी के काफी तेजी से जमीन की तरह पाते है तो उसकी आप आवाज सुनो तो काफी तेजी से पत्तर जमीन की तरह पाते हैं तो इसलिए हमको काफी सामय जो है इस पहाड़ी की नीचे गुजरना पड़ा क्योंकि सामने लैंड्स्लेड हो रही थी करीबन दो घंटे तक लैंड्स्लेड चली जिन्दगानी लैंड्स्लेड खतम होने के बाद कम से कम ढ़ाई से तीन फीट पत्थर रस्ते पे जमा हो गयते तो वहाँ से बाइक निकलना बहुत ज़दा मुश्किल हो गया था फिर हम लोगोंने थोड़ा सा सोच के चार-पाच लोग आगे बढ़े और बाइक को एक आदमी बेटा के पीछे से तीन चार लोगोंने धक्का मार मार के हम लोगोंने कैसे तुभी बाइक निकली थोड़ा सा रास्ता भी बनाया पटे काफी मुश्किल था पूरी दर के पाद फिर बारिश चालू हो गई और हमको दो त्यार लोगों पत्थर भी बैटे मुझी भी बहुत पत्थर जोर से लागा था यहां से तो हमने जैसे देशे करके बाइक निकल ली बट आदा घंटा सामने जाते ही और एक बड़ा लैंड स्लेट था आर्मी केंड के पास सारे टूरिस को रोग दिया गये तक आगे जाने नहीं देते थे वहां पे जो सीओ साब थे उन्होंने आके हमसे कहा कि आगे जाना पॉसिबल नहीं क्यूंकि रस्ता पूरा पत्थरों से भर गया है वो जब जैसी भी से मशीन से पत्थर हटाएंगे त अब तक रात को आट नौ बजए थे तो उन्होंने हमारे लिए केंटीन उपन कर दी ताकि लोग कुछ चाय बिस्केट या फिर नूदल फोकर वहां पे खा सके पाइनले से उस आपने जाके राउन मारके है तो उन्होंने देखा कि रात को यह सारा हटाना बहुत मुश्किल ठीकि पाइनले की और खाने की वर्था पूरी वही लोक करेंगे कम से कम वहां पर 80 से 100 तूरिस्क अब जितने भी लोग गय तो हमारे रात का थाने को उसके बाद सोने का और उन्हें गरम कपड़ी बीगे एक-दो लोगों की तबेद बे काफी खराब हो गए थी क्योंकि सब लोग गिले हो गए बुखार भी था तो उन्होंने मेडिकल फैसिलिटीज भी हमारे लिए अवेलेबल करवाई राद बर गरम पनिता और दो तीन जो सोल्जर थे वो हमारे जाग रहे थे ताकि किसी के अगर तबेद खराब हो तो यह एक्सप्रियंस आप ध्यान में रखना के सब चीजे भी होती है उस दिन तो हार्मी हमारे लिए बचाव में आ गई नहीं तो बहुत मुश्किल होता था क्योंकि रहने खाने का कोई ठीका नहीं था और रस्ता पुरा पैक था ना पीछे जा सकते हो ना आगे जा सकते बिच में शिर्फ एक्यू विलेज था तो पता नहीं क्या होता था तो एक सांदर एक्सप्रियंस था और इंडियन आर्मी को थेंक्यू